साथियों नमस्कार। साथियों, हमारे देश में मुस्लिम अपीजमेंट की पॉलिटिक्स शुरुआत से चल रही है। कांग्रेस ने इसकी शुरुआत करी हिंदू कोड बिल से। स्टार्टिंग में जवाहरलाल नेहरू जी एक कोड बिल लेकर के आए, जिसमें हिदायत दी गई थी कि हिंदुओं को नियम कायदे कानून से चलना है, कॉन्स्टिट्यूशन से चलना है, शादी ब्याह तलाक वगैरह सब कॉन्स्टिट्यूशन से होगा, नियम कायदे कानून से होगा। लेकिन ऐसा कोड बिल मुसलमानों के लिए नहीं लाया गया, क्योंकि उनको खुश रखना था। वो अपने शरिया के हिसाब से, जिसके हिसाब से चलना है उसके हिसाब से चलेंगे। धीरे धीरे उनको खुश करने के लिए और योजनाएँ लाई गई। उसी क्रम में 1954 में एक एक्ट लाया गया जिसे कहते हैं वक्फ बोर्ड एक्ट। जी हाँ, इसे वक्फ एक्ट भी बोलते हैं। इसके बारे में आपने काफी कुछ सुना होगा। इसमें आजकल काफी बदलाव चल रहे हैं, सुनने में आया है, और यह भी बताया जा रहा है कि इन सब चीजों के बाद में जो मुसलमानों की ताकत थी जमीनों को हड़पने की, वो अब कम हो जाएगी। साहब, ये एक्ट लाया क्यों गया था, ये बोर्ड बनाया क्यों गया था? वक्फ एक्ट लाया गया था कुछ जमीनों का निर्धारण करने के लिए कि भाई ये जमीनें मुसलमानों के आ, मतलब की रहेंगी, इन पर मुसलमानों का अधिकार रहेगा और मुसलमान इस जमीन का अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस के लिए, रिलीजियस टीचिंग के लिए, उन सब चीजों के लिए उपयोग कर सकता है। यानी कि वक्फ एक तरीके से जमीन होगी, जमीन का नियंत्रण होगा, जमीन का प्रबंधन मैनेजमेंट होगा, और इस मैनेजमेंट के लिए एक बोर्ड बनाया गया था जिसे वक्फ बोर्ड कहते हैं। यह बात कही गई कि हर स्टेट में अपना एक बोर्ड होगा जो उस स्टेट में जमीनों का निर्धारण और सारी प्रक्रिया देखरेख ये सब करेगा और मुसलमानों के हित प्रभावित ना हो इस चीज को सुनिश्चित करेगा। जब ये लाया गया था तो हवाला यह दिया गया था कि जितने भी मुसलमान भारत को छोड़ करके पाकिस्तान गए हैं, अपनी जमीनें छोड़ के गए हैं, उन जमीनों का हिसाब किताब भी, इस, भी इसके जरिए होगा और उस जमीन का उपयोग मुसलमान रिलीजियस प्रैक्टिस को आगे बढ़ाने में किया जाएगा। आप समझ रहे हैं ना कि जो यहां से अपनी जमीनें छोड़ के गए हैं उनकी रखवाली वगैरह देखरेख के लिए भी ये बोर्ड अपना काम करेगा। ये सब चल रहा था मामला। अब धीरे धीरे और भी चीजें ऐसी हो गई, होती गई जो मुसलमानों को खुश करने के लिए कांग्रेस ने करी थी, जो हम कई बार वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। शाहबानो का केस हुआ था, हमारे प्रियम्बल में एक वर्ड जोड़ा गया सेकुलर, जानबूझ के सेकुलर जोड़ा गया जिससे कि हिंदू के दिमाग में ये आ जाए कि भाई ये मुल्क सबका है, और मुसलमान के दिमाग में ये रखा गया कि ये मुल्क तुम्हारा ही है। इस तरह से नियम कायदे कानून बनाए गए। आज भी आप जानते हैं कि मुसलमान चार शादी कर ले कोई दिक्कत नहीं है, हिंदू नहीं कर सकता। तो भाई ऐसा कैसा सेकुलर वर्ड जो हिंदुओं के लिए अलग और मुसलमानों के लिए अलग है, मगर जोड़ा गया और जोड़ा गया। चलिए ठीक है, बात आगे चलती चली गई। इस एक्ट में, वक्फ एक्ट में 1995 में बदलाव किए गए।
बदलाव के ज़रिए उनको और अधिकार दिया गया वक्फ बोर्ड को। वक्फ बोर्ड में जितने भी मेंबर होते हैं, सब मुसलमान होते हैं और सब लोग मिलकर के अपने रिलीजन के बेहतर के लिए वक्फ को निर्धारण करते हैं, वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो 1995 में एक अमेंडमेंट किया गया और अमेंडमेंट करके ये शक्ति दे दी गई कि अगर कोई धार्मिक ज़मीन है और उसमें मुसलमानों को लगता है कि ये भाई उनकी धार्मिक ज़मीन है तो भाई उनको कोई रोक नहीं सकता। ठीक है साहब, आप चलते रहिए। 1995 में कुछ खास बदलाव नहीं हुआ है, अभी बदलाव देखना। फिर 2013 में अगर आपको याद हो तो उस समय कांग्रेस की सरकार थी, यूपीए की सरकार थी 2014 में चुनाव हुए, मोदी जी आ गए। 2013 में आदरणीय मनमोहन सिंह जी ने या कांग्रेस ने एक बदलाव किया वक्फ एक्ट में और इसमें एक सेक्शन 40 जोड़ा गया और सेक्शन 40 ये कहता है कि वक्फ बोर्ड को जो भी ज़मीन अपनी लग रही है, वो उसे अपनी ज़मीन घोषित कर सकता है। आप कह रहे होंगे, ये क्या है? हैरान कर देने वाला पॉइंट है। लेकिन सेक्शन 40 ये कहता है कि अगर वक्फ बोर्ड को लगा कि आपका घर जिस ज़मीन पे बना हुआ है, ये ज़मीन उसकी नहीं, वक्फ बोर्ड की है तो आपको वो घर खाली करना पड़ जाएगा। आप कहेंगे, हम तो नहीं कर रहे, हमारे पास तो कागज़ है। तो उन कागज़ का कुछ नहीं हो सकता। वक्फ बोर्ड को लगता है कि आपकी ज़मीन उसकी ज़मीन है तो वो हो गई। आप कहोगे, हम तो कोर्ट जाएँगे। कोर्ट भी नहीं जा सकते। प्रावधान है, अमेंडमेंट किया है 2013 में कि आप कोर्ट नहीं जा सकते। आपको अगर जाना ही है तो आपको एक ट्राइब्यूनल में जाना पड़ेगा, एक प्राधिकरण में जाना पड़ेगा, एक छोटी सी कोर्ट जिसको सिर्फ़ और सिर्फ़ इसी मकसद के लिए बनाया गया है कि वो ऐसे मामलों को निपटा सके। और सबसे हैरानी की बात है कि उस कोर्ट में जो जज होगा, वो इन्हीं में से एक होगा या इनका ही एक प्रतिनिधि होगा, मुसलमान ही होगा। एक ऐसा व्यक्ति होगा जो मुस्लिम लॉ की जानकारी रखता होगा। अब आप बताइए, जब उसके पास आप अपना केस लेके जाएँगे कि साहब हमारी ज़मीन को बता रहे हैं कि वक्फ की ज़मीन है तो वो आपके हक में फैसला देगा कि उनके हक में फैसला देगा? और उस जज को भी फैसला एक साल के अंदर अंदर करना है। यहाँ पर अदालतों में हम और आप कोई केस कर दें तो चालीस चालीस साल तक हो सकता है फैसला ना भी आए, बीस साल तक ना आए, दस साल तक ना आए, लेकिन इस मामले में एक साल के अंदर अंदर आना चाहिए। और अगर वक्त ट्राइब्यूनल ने बोल दिया कि ये ज़मीन आपकी नहीं, वक्फ की है तो आप ऊपर कहीं अपील भी नहीं कर सकते ट्राइब्यूनल के खिलाफ। आपको लगा हम हाईकोर्ट चले जाएँगे, सुप्रीम नहीं जा सकते। कांग्रेस ऐसा संशोधन करके गई है जी। और वक्फ किसी की भी ज़मीन को अपना बता सकता है, किसी मंदिर को भी अपना बता सकता है। और जब 2014 में चुनाव होने थे तो चुनाव से ठीक पहले मनमोहन सिंह ने दिल्ली की ऐसे 113 प्रॉपर्टीज़ वक्फ बोर्ड के नाम करवा दी थी कि तो वक्फ की प्रॉपर्टी ले लो। समय समय पर अलग अलग नेता आए जिन्होंने कहा कि हम वक्फ बोर्ड के साथ हैं। अगर मुकेश अंबानी का घर भी वक्फ बोर्ड की ज़मीन पर बना होगा तो हम उसे भी खाली करा लेंगे अगर वहाँ पे गए तो। ये अरविंद केजरीवाल कहता था।
ममता बनर्जी ने इसके पक्ष में बयान दिए। ज़ाहिर सी बात है, इन सबको मुसलमानों को खुश रखना है, वोट बैंक चाहिए। लेकिन अब इनकी जितनी भी हरकतें थी, सब पर जो है ताला पड़ने वाला है। एक अमेंडमेंट बिल तैयार किया गया है, जिसे आज पेश किया गया संसद में, और इस बिल में लगभग लगभग 40 चेंजेस हैं 40 और 40 चेंजेस पूरी तरह से वक्फ बोर्ड को कमज़ोर करने वाले हैं और देश को सेकुलर बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और इक्वलिटी या कहें कि इंसाफ को आगे बढ़ा रहे हैं। वक्फ बोर्ड का हाल तो ये था कि एक बार 2022 की बात है, इनको लगा कि तमिलनाडु का एक गाँव पूरा का पूरा वक्फ की प्रॉपर्टी है तो इन्होंने कह दिया कि पूरा गाँव हमारा है। और उस गाँव में एक टेंपल भी आता था और ये टेंपल हज़ार साल से भी ज़्यादा पुराना है। हज़ार साल से ज़्यादा पुराने टेंपल को भी वक्फ की प्रॉपर्टी बता रहे थे ये लोग। इतना तो इनका वो बढ़ गया था रुतबा, क्योंकि जो लोकल पॉलिटिक्स है वो इनका सपोर्ट करती थी। तो अब जो अमेंडमेंट लाया जा रहा है, ये अमेंडमेंट ये कहता है, मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूँ कि जो ये सेक्शन 40 था ना, जो 2013 में आया था, कि किसी भी प्रॉपर्टी को वक्फ की प्रॉपर्टी कह देना, इस सेक्शन 40 को ही हटा रहे हैं। जी, पहले हिंदू की प्रॉपर्टी को भी अपना बता दो, क्रिश्चियन की भी अपनी बता दो, बौद्ध की भी अपनी बता दो, सबकी अपनी बता दो। अब आप उसी प्रॉपर्टी पर अपना दावा पेश कर सकते हैं जिस प्रॉपर्टी पर एक मुसलमान का ही अधिकार होगा। आपको यह था ना कि मुसलमान यहाँ के पाकिस्तान चले गए तो उनकी प्रॉपर्टी का क्या होगा, इसलिए वक्फ बोर्ड बना रहे हैं। ठीक है, मुसलमान की प्रॉपर्टी की तो देखरेख करनी थी ना आपको, आप करिए। इसके एवज में आप हिंदू की प्रॉपर्टी को क्यों छीन रहे थे? अब जो है केवल मुसलमान की प्रॉपर्टी का ही वक्फ हो सकता है, और ऐसा मुसलमान जो उस प्रॉपर्टी पे पाँच साल से ज़्यादा रह रहा हो और उस प्रॉपर्टी का जो नाम जितना भी कुछ है वो उस मुसलमान के नाम ही हो, तभी उस प्रॉपर्टी को वक्फ की प्रॉपर्टी बनाया जा सकता है। पहला अमेंडमेंट। दूसरा ये होगा इसमें कि जो पहले एक वक्फ के बोर्ड से कमिश्नर आता था ना, जो कहता था कि जो आपकी ज़मीन है हमें लगता है कि वक्फ की ज़मीन है, अब कमिश्नर नहीं आएगा वक्फ बोर्ड की तरफ़ से, अब जो उस ज़िले का डीएम होगा वो फैसला लेगा कि ये वक्फ की ज़मीन है या नहीं है, और डीएम फैसला लेगा। सेकुलर होके उसे तो अपना एडमिनिस्ट्रेशन चलाना है। तो ये अब पावर आ गई डीएम के पास कि डीएम तय करेगा कि इस पर वक्फ बोर्ड क्लेम कर सकता है या नहीं। अगर वक्फ बोर्ड क्लेम करता है तो उसके बाद भी जो मामला पहले ट्राइब्यूनल में जाता था सिर्फ़ और कहीं जा ही नहीं सकता था, अब आप चाहो तो अन्य कोर्ट्स में भी इसको आगे जाके अपील कर सकते हो। और ट्राइब्यूनल में भी लेके जाओगे तो ट्राइब्यूनल में भी चेंज किया गया है। ट्राइब्यूनल में यह बोला गया है कि ट्राइब्यूनल से ऊपर भी अपील कर सकते हो, ये सेक्शन सेवन में बोला है चेंज करके। और ट्राइब्यूनल का जो पहले बोर्ड था अंदर, जो जज वगैरह थे मुसलमानों के, उनमें भी चेंज कर दिया है। सेक्शन 83, सेक्शन 84, सेक्शन 85, इसके तहत ट्राइब्यूनल के जो पूरे नियम कायदे कानून है उसमें भी बदलाव कर दिया गया है। तो पहले वो जो मुसलमान जज बैठा हुआ था जिसे कानून की बड़ी जानकारी थी, मुस्लिम लॉज की जानकारी थी, उसको हटा दिया।
अब इस पैनल में सेकुलर लोग बैठेंगे, हर तरह के लोग होंगे और इसमें महिला भी होंगी। वक्फ बोर्ड में भी महिला होंगी, पहले नहीं थी महिलाएँ, अब वक्फ बोर्ड में भी महिलाएँ होंगी। और अगर आपको लगता है हाईकोर्ट में अपील करनी है तो सेक्शन सेवन के तहत उसको भी बदलाव करके आपको आपको अपील के योग्य बनाया जा रहा है। और पहले जो एक साल के अंदर अंदर फैसला सुनाना होता था, अब दो साल तक आप फैसला सुना सकते हैं। और अगर फैसला लगा कि हक में नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग भी कुछ प्रावधान रखे गए हैं जिससे और ज़्यादा अच्छी जाँच हो सके। सेक्शन फोर में बदलाव करके यह बताया गया है कि जो पहले, जो मैंने अभी बताया था आपको कि पहले वक्फ से कमिश्नर आता था, अब डीएम बोलेगा। ये सेक्शन फोर की बात थी, मैं सेक्शन बताना भूल गया था। सेक्शन थ्री ये कह रहा था कि वो जो ज़मीन है, वो मुसलमान की ही होनी चाहिए। सेक्शन थ्री तो कह रहा था तो उसमें भी बदलाव किया गया है। और इन सब के अलावा सबसे बड़ा बदलाव तो ये किया गया है कि जो जमीनें ऑलरेडी कब्जाई जा चुकी हैं हिंदुओं की उनकी अब दोबारा से जाँच होगी। और जाँच करने में जो इनकी जो वक्फ काउंसिल बनाई थी ना इन लोगों ने 1964 में, वक्फ काउंसिल नेशनल लेवल पे बनी हुई एक परिषद है जो सभी वक्फ बोर्डों का चाल चलन देखती है। हर स्टेट में अपना एक वक्फ बोर्ड है। अब वो कैसे काम करेगा, कैसे नहीं करेगा, उसके लिए सेंट्रल लेवल पर एक काउंसिल बनाई गई है, सेंट्रल वक्फ काउंसिल। इसमें भी सब मौलाना, मौलवी यही सब हुआ करते थे। अब इसमें चेंज कर दिया जाएगा, इसमें महिलाएँ भी होंगी, इसमें ओबीसी भी होंगे, एससी भी होंगे, हर तरह के लोग होंगे और शुरुआत से जाँच करेंगे कि जो जो जमीनें कब्जाई गई हैं वो किस किस की हैं, कैसे कैसे हैं। और जिसकी गड़बड़ तरीके से कब्जाई गई है, लौट आइए। आप जानते हैं हमारे देश में वक्फ बोर्ड के पास तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा ज़मीन है। तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा है डिफेंस के पास, फिर है रेलवे के पास और फिर है वक्फ बोर्ड के पास। हमारे देश में लगभग एक लाख करोड़ से ज़्यादा अमाउंट की ज़मीन वक्फ बोर्ड के पास है, एक लाख करोड़ से ज़्यादा की। और लगभग नौ लाख एकड़ की ज़मीन इनके पास है और लगभग आठ लाख से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ इनके पास हैं वक्फ बोर्ड के पास। सोचो कितना ज़्यादा इन्होंने उत्पाद मचाया है। और ये सब चीज़ें जब हो रही हैं तो हमारे देश में कुछ लोग इसी चीज़ को जो है गलत मान रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई ये तो हम विरोध करेंगे, गलत हो रहा है मुसलमानों के साथ, ऐसा क्यों हो रहा है, ये उनको तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है। तुष्टिकरण कहाँ हो रही है भैया? कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार चल रहे हैं। कॉन्स्टिट्यूशन तो सबको बराबरी का वो देता है। भाई कॉन्स्टिट्यूशन कभी ये कहता है कि आप किसी अदालत में अपील ही नहीं कर सकते? आदमी को मौका तो दो सामने वाले को। आप तो कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत बड़े रक्षक थे, लाल किताब लेके घूम रहे थे कॉन्स्टिट्यूशन की। तो अब दो ना कॉन्स्टिट्यूशन का सबको बराबर अधिकार।
क्यों नहीं दे रहे हो? क्योंकि आपका वोट बैंक खिसकता है। आपको एक चीज़ और बताऊँ, नजूल की प्रॉपर्टी भी एक मसला था। नजूल की प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी हुआ करती थी जो अंग्रेज़ लोग अपने चमचों को खुश होकर के दे दिया करते थे भारत में। कि अच्छा आप भारतीय हो और आपने भारतीयों के साथ ही गद्दारी की है, बहुत अच्छा लो ज़मीन लो। ऐसे करके न जाने कितनी जमीनें अपने चमचों को अंग्रेज़ों ने दे दी थी, इसे नजूल की ज़मीन कहा जाता था। जब देश आज़ाद हुआ तो ये ज़मीन सरकारी हो गई, सरकार के पास आ गई। अब चूँकि किसी ना किसी के नाम थी तो सरकार एकदम से उस पर अपना कंट्रोल नहीं कर सकती थी। तो सरकार ने ये ज़मीन लीज पर देना स्टार्ट कर दिया कि अच्छा तुम कोई फलाना जी हो, इस ज़मीन को ले लो अगले पचास साल के लिए किराए पे। हर साल किराया दे दिया करो एक या दो रुपए। अब पचास साल के लिए कोई चीज़ दी गई है, वो आज भी उस पर किराए पे आज भी उसका एक या दो रुपए किराया दे रहा है वो, और उसने उस ज़मीन पर कॉम्प्लेक्स बना लिया है, पैसा कमा रहा है। और जानते हैं ये नजूल की ज़मीन पर बड़ा कब्जा किसका है? वक्फ बोर्ड का। और ये वक्फ बोर्ड को किसने दी होगी? सरकारों ने, स्टेट गवर्नमेंट्स ने, पूरे देश में दे रखी है। अब इस पे भी पाबंदी लगाने के लिए उत्तर प्रदेश में योगी जी बिल लेकर के आए हैं कि नजूल की ज़मीन का दोबारा से मूल्यांकन होगा। इस पर वीडियो बना चुका हूँ मैं। तो वो एक शुरुआत है यूपी में। अब देखते हैं देश में कौन कौन इस चीज़ को कर पाता है। तो बहरहाल मैंने आपको वक्फ बोर्ड का बता दिया कि वक्फ बोर्ड में क्या क्या बदलाव किए जाने हैं। अब तुम सब लोगों की सत्ता गई, सब मिक्स होकर के बैठेंगे और किसी भी ज़मीन को नहीं कह सकते। अब केवल मुसलमान की ज़मीन को ही क्लेम कर सकते हो और वो आपके कहने से नहीं होगा, डीएम बताएगा कि क्लेम कर सकते हो कि नहीं। और अब ट्राइब्यूनल ही के हाथ में सब कुछ नहीं रहेगा, ऊपर भी अपील कर सकते हैं। और ट्राइब्यूनल में भी अब वो जो मौलाना साहब बैठते थे वो नहीं बैठेंगे जी। और जितनी भी जमीनें कब्जाई जा चुकी हैं ना, उन सबका दोबारा से जाँच होगी। और अगर लगा कि आपने गलत तरीके से अपनाई है तो वो आपसे वापस ले ली जाएगी। इसे कहते हैं सेकुलरिज्म। चचा, राम राम, नमस्कार।